आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। चीते मरते जा रहे हैं, भारत में चीते एक्सटेंट हो गए हैं, है ना। फिर अभी सितंबर दो बैचेस ऑफ चीता, टोटल 20 को मंगाया गया था, 20 चीतों को मंगाया गया था, बाद में 4 पैदा हुए भी थे यहाँ पे। अब ये सितंबर में हुआ, नामीबिया और साउथ अफ्रीका से दो बैचेस में आई है, एक सितंबर में और एक फरवरी में आ गई है Bharat. Kuno national park MP, वहां पे इनको रखा गया। 80 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया, छोटा था ये वैसे भी, बट बाद में बोला कि अगल बगल के जो एरिया है जैसे गांधी सागर, वो सैंक्चुरी अभी बन रही है, वहां पे इनको रिलोकेट कर देंगे, फिलहाल के लिए यहीं रख दो, कोई बात नहीं। स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई, बहुत बढ़िया हुआ, सब कुछ अच्छा हुआ। लेकिन दोस्तों अब एक के बाद एक चीतों की मौत जो है वो होना शुरू हो गई है। अभी धतरी नाइन्थ चीता फीमेल, इनकी मौत हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जल्द से जल्द कुछ करो, क्यों मौत हो रही है हम बात करेंगे दोस्तों, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। क्योंकि देखो यहां पे दो लेटर्स है, मैं लेटर्स आपको एज इट इज बता दूंगा। सुप्रीम कोर्ट 15 जुलाई को दो लेटर्स दिए, यहां पे किसने दिए, जो एक्सपर्ट्स हैं। अब ये जो दो लेटर्स हैं ये 2 अगस्त को, तो उस समय तक तो शायद 5 चीतों की मौत हुई थी, लेकिन 2 अगस्त को 9 चीते मर गए अगस्त तक, मतलब, तो जब ये नाइन्थ मरा तो तब ये लेटर जो है वो लाइमलाइट में आया, और मैं लेटर को एज इट इज बताऊंगा और उसके बाद आप फैसला कर लीजिएगा कि क्या सही है क्या नहीं। लेकिन उससे पहले पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोर्स आप जरूर अवेल करें, ये बहुत ही शानदार कोर्स है। आज रात 12 बजे फाइनली सेल खत्म हो जाएगी और 300 रुपए का कोर्स है, सेल मैंने चलाई हुई है, करो इसको अवेल। और क्या, रिकॉर्डेड कोर्स है, 24 लेक्चर्स, एक एक लेक्चर जो है वो डेढ़ डेढ़ घंटे का है। तो पहले तो वाई वी झाला थे, अब वाई वी झाला का वो बढ़िया, मतलब यहाँ पे जो एक्सपर्ट्स बता रहे कि वो बढ़िया थे, उनको नॉलेज थी, लेकिन उनका इन्वॉल्वमेंट जो है वो धीमे धीमे कम हो गया है। ठीक है, एक काम करता हूं मैं आपको यहाँ पे देखिए एनटीसीए जो स्टीयरिंग कमेटी है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, सब कुछ देखता है, तो उन्होंने एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई थी जिसमें डॉक्टर राजेश गोपाल जो थे वो सेक्रेटरी थे। जो भी यहाँ पे आरोप लगाए हैं, दरकिनार किया है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मैं आपको सीधा लेटर एज इट इज पढ़ के सुनाऊंगा, भाई मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बोलूंगा। Consulting panel of the international cheetah cheetah experts कौन है, आप ये सुन लीजिए। Wild life specialist Adrian Tordiffe, जिन्होंने लेटर लिखा, बाकी सारे हेल्थ एक्सपर्ट्स के बिहाफ पे इन्होंने लेटर लिखा। डॉक्टर लॉरी मार्कर, ये वो हैं जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा टाइम्स ऑफ India का। Conservation, cheetah conservation fund, doctor Andrew John Fraser, farm Oliebosch South Africa, Vincent van den Merwe, manager of cheetah metropolitan project South Africa, इनका नाम सबसे बॉटम में था। एनीवे, लेटर के पे हम आते हैं, मैं आपको एक एक चीज बता देता हूं। तो पहला लेटर जो है वो 15 जुलाई सुप्रीम कोर्ट को लिखा है। अब ये देखिए, As experts from South Africa involve in, थोड़े लंबे लेटर्स हैं, project cheetah, project cheetah में जो साउथ अफ्रीका में एक्सपर्ट्स इन्वॉल्व हैं, हम आपकी सुप्रीम कोर्ट को यहां पे एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं, हम आपको कुछ चीजें बताना चाहते हैं। और वो क्या चीजें हैं कि जो करंट मैनेजमेंट है, जो अभी इस समय project cheetah को देख रहा है, चीता एक्सटिंक्ट हो गए भारत में, नहीं मिलेंगे आपको, शिकार कर करके मार दिया, ठीक है। चीता जो है, एक समय अकबर के पास 20,000 के करीब चीते होते थे, ह्यूमन फ्रेंडली होते हैं, बहुत बढ़िया होते हैं ये। ज्यादातर अभी तो वल्नरेबल है, आईयूसीएन की जो लिस्ट है उसमें ये वल्नरेबल है, और इकहत्तर सौ की लगभग 7,100 की इनकी पॉपुलेशन है। ज्यादातर आपको साउथ अफ्रीका में ही मिलेंगे, भारत में आपको नहीं मिलेंगे, थे लेकिन एक्सटिंक्ट हो गए, ठीक है। अब देखिए सरकार ने ये बोला है, मतलब सुप्रीम कोर्ट को ये जवाब दिया है कि भाई देखो ये बिग कैट्स हैं और जो डेथ्स हुई हैं वो बहुत अलार्मिंग नहीं है, ऐसा होता रहता है क्योंकि बिग कैट्स जो हैं उनको यहां पे वो है, मोर्टेलिटी है, ठीक है, होती रहती है। तो यहां पे यही बोला है कि जो करंट मैनेजमेंट है प्रोजेक्ट का, हमको उसमें सीरियस कंसर्न्स देखने को मिल रहे हैं, और जिस तरीके से हमारे ओपिनियन को साइड में रखा जा रहा है, जो एक्सपर्ट्स बता रहे हैं, हम एक्सपर्ट्स हैं, हमने चीतों के साथ काम किया है, यहां पे बोला है कि भारत में नो डाउट जो कमेटी में बहुत ही बढ़िया है, शानदार लोगों को बैठाया है, लेकिन, लेकिन दो पॉइंट, पहला उनको चीतों के साथ काम करने का एक एक्सपीरियंस नहीं, क्योंकि भारत में चीते हैं ही नहीं 70 साल से, तो जो कैट है ही नहीं, आपको नहीं पता उनको किस तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए। दूसरा, जो हम एक्सपर्ट्स हैं, जो मैंने आपको नाम लिए, हम सबको दरकिनार किया जा रहा है। वाईवी झाला के समय नहीं था, लेकिन अभी जो नई कमेटी बनी दरकिनार किया जा रहा है। हालांकि कमेटी ने इसको बोला कि नहीं बिल्कुल गलत है, बकवास है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी 8 चीतों की मौत हो गई, 8 चीता उस समय जब 15 जुलाई के थे, अभी नौवा चीते भी, जब नौवा चीती ची, ची, मतलब फीमेल चीता जो है धतरी, जब वो मरी, सबसे पहले सूरज की डेथ हुई, लेकिन जब धतरी मरी तब यहां पे बड़ा देखने को मिला। आप देखिए, तो पहले तो ये बोल रहे कि मैनेजमेंट जो है वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव नहीं है। तो अभी तक 8 चीता, अच्छा कितने चीते बचे हैं? 14 चीते बचे हैं, 20 आए थे, 4 पैदा हुए, 24 हुए, 9 चीते मर गए, तो अभी तक 14 के 15 चीते बचे हैं, जिसमें से, अ, 7 मेल्स हैं, नहीं 6 मेल्स हैं, 7 फीमेल हैं, और 1 जो है वो एक कब है, फीमेल कब है, ठीक है, ये चीज है। तो अभी तक 8 चीतों की मौत हुई, जिसमें 5 एडल्ट्स हैं, 3 कब्स हैं, अ, और जो नौवा धतरी है, ठीक है, तो आप उसको एक और फीमेल लगा लीजिए। तो एनिमल्स को ट्रांसलोकेट किया गया, इन्होंने बताया किस तरीके से, लेकिन हम इनको, इनकी डेथ्स को बचा सकते थे बेटर मॉनिटरिंग से, अगर उनका मॉनिटरिंग अच्छी की होती तो, और सही समय पे उनको इलाज दे दिया होता तो, वेटरनरी, वेटरनरी केयर जिसको बोलते हैं हम, ठीक है ना, वेट आपको पता है ना, वेट्स कौन होते हैं, जो जानवरों के डॉक्टर होते हैं यार। तो अब देखो पिछले हफ्ते, ध्यान दीजिएगा, लेटर में आगे बताते हैं, पिछले हफ्ते आदरणीय कोर्ट एक मेल चीता की मौत हो गई 11 बजे, सुबह 11 बजे मौत हुई मंगलवार को। अब यहां पे हमको कुछ चीजें देखने को मिलती है हम ये देखते हैं कि मेल और फीमेल चीता आपस में भिड़ गए, लड़ाई कर ली। आमतौर पे मेल चीता फीमेल पे अटैक करता है, ज्यादातर होता है ऐसा, लेकिन यहाँ पे फीमेल चीता ने मेल चीता पे अटैक किया, तो हमको ये देखने को मिलता है। अब जो स्टाफ है, जो इंजर्ड मेल था, उन्होंने उसको लीव कर दिया, ठीक है। अब फीमेल को भी, दोनों को ही बेसिकली चेक करना चाहिए था, क्योंकि भाई मेल को भी होता क्या है कि अगर जैसे आप मान लीजिए जानवर लड़ते रहते हैं, अब चीता भी लड़ते रहते हैं आपस में, तो मेल और फीमेल भिड़े, दोनों को घाव हुए और ये घाव बहुत तेजी से फैलते हैं, अगर इनको ट्रीट नहीं किया गया तो इनकी जान भी जा सकती है, जो कि गई है। तो कंडीशन, जो मेल की कंडीशन थी वो लगातार डिटोरिएट हुई और दोपहर के दो बजे, सुबह ग्यारह बजे ये हुआ और दोपहर के दो बजे यानी कि तीन घंटे के अंदर अंदर हम ये देखते हैं मर गया। जो मेल चीता है वो मर गया विदाउट रिसीविंग एनी ट्रीटमेंट। अब हम एक्सपर्ट्स हैं, हम इस project से एसोसिएटेड हैं, हम ये नहीं कह रहे आप project हमको दे दीजिए, हम ये कह रहे हैं हम हेल्प कर सकते हैं, लेकिन हमको ये बताया तक नहीं गया। हमको इसके बारे में पता चला कैसे, स्टोरीज के माध्यम से, जो मीडिया में स्टोरीज चली, ठीक है, कि जो फीमेल चीता है उसने आ, हमला किया मेल चीता पे और उसकी जो है वो मौत हो गई। हमको कोई भी फोटोग्राफ नहीं भेजी गई, कोई डिस्क्रिप्शन जो है वो नहीं भेजा गया। ओके, अब जो कैरकास होता है, ठीक है, जो पॉटी होती है एक तरीके से, आ, मतलब जो लेफ्ट ओवर होता है वो फिर उसके बाद फ्रीजर में रखा गया है यहाँ पे एक तरीके से, ताकि पोस्टमार्टम जो है उससे रिपोर्ट जो है वो बनाई जा सके कि आखिरकार मौत कैसे हुई। जो स्किन में इन्फ्लेमेशन हुआ था उस पर भी हम ये देखते हैं कि कोई भी रिपोर्ट हमको यहाँ पे नहीं भेजी गई और पोस्टमार्टम फाइंडिंग हालाँकि हमको भेजी गई, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज यहाँ पे बताई गई है, देखिए इसमें यह भी एक चीज है कि ये जो ह्यूमिड एटमॉस्फेयर है इसकी वजह से भी चीतों की मौत हो रही है। मतलब देखिए नमी बहुत है, अब ये ये कॉलर लगा के रखते हैं। अब एक बात बताओ, कॉलर क्यों लगाया जाता है? जरूरी है रेडियो कॉलर लगाया जाता है ताकि ट्रैकिंग की जा सके, है ना। तो अब ये कॉलर लगा के ऐसे रखा जाता है। अब मान लीजिए कि एक गर्मी है और आप लगातार, गर्मी क्या ह्यूमिडिटी है, लगातार कॉलर लगा के रखे तो यह निशान पड़ जाएगा आपके, है ना, आपके स्किन जो है वो गलने लगेगी। तो यही हुआ है कि जो कॉलर लगाया है नेक और बैक ऑफ the animal, इसकी वजह से इनकी स्किन में घाव हुआ, जिसकी वजह से बहुत सारे फ्लाइज जो हैं वो यहाँ पे बैठने लगे। आपने अक्सर देखा होगा जानवरों के अगर कहीं घाव होता है तो बहुत सारी मक्खियां अक्खियां जो है वो बैठने लगती हैं, इंजुरी से भी ये होता है, ये सारी चीजें, ठीक है। तो फिर ये बताते हैं कि फ्राइडे मॉर्निंग को एक और मेल चीता की मौत हो गई। अब हमको इससे पता चला, फिर से हमको कोई कम्युनिकेशन कुछ भी हमको नहीं बताया कि आखिरकार चीते की मौत क्यों हुई है। नौ बजे रात में नौ बजे हमको एक वीडियो क्लिप देखने को मिलती है। अब यही नेक और back of the deceased animal, जो कि मैंने आपको बताया कि ह्यूमिड एटमॉस्फेयर जब होता है, अभी कूनो नेशनल पार्क बारिश हो रही है भयानक, तो ह्यूमिडिटी बहुत है, मानसून चल रहा है, जिसकी वजह से ये घाव हो जाता है और वहाँ पे मक्खियाँ जो है वो बैठने लगती है। तो वो फोटो हमको भेजी गई और सिंपल था कि इसको सीवियर डर्मेटाइटिस, ठीक है, डर्मेटाइटिस जो होता है, जो स्किन इंफेक्शन होता है, इस चीते को इन्फेक, स्किन इंफेक्शन हुआ, इसका ये जो पूरा इन्फ्लेम हो गया था, जो स्किन में इंफेक्शन और इन्फ्लेम हो गया, ठीक है, जिसकी वजह से और ज्यादा घाव बढ़ता गया और फिर जो मधु, जो मक्खियां अक्खियां है वो सब यहां पे बैठती गई, उस घाव को और ज्यादा खतरनाक बनाती गई। तो डायग्नोसिस जो है वो क्लियर था। वेट वेदर की वजह से, एवरेज रेनफॉल से ज्यादा हो रही तो वेट वेदर की वजह से, परसिस्टेंट मानसून की वजह से स्किन जो है वो खराब होने लगी, मॉइस्ट हो गया, और जो इन्फ्लेमेशन जो डिस्चार्ज था, क्योंकि वो बहता रहता है भाई बहुत सारी चीजें, इसकी वजह से और ज्यादा प्रॉब्लम हुई है। बैक्टीरिया तुरंत यहां पे स्प्रेड हो गए इस पूरे के पूरे एरिया में और उसकी मौत हो गई। हमको इन्फॉर्म किया गया, मतलब हमने एनटीसीए को तुरंत इन्फॉर्म किया, we immediately informed NTCA, exact letter है, ठीक है, इसीलिए मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बता रहा हूं, ये लेटर जो लिखे मैं उनकी बात कर रहा हूं। और कूनो मैनेजमेंट को कि भाई बहुत जल्दी आप इसको डायग्नोस करिए, और अगर ऐसा होता है तो आप इसको कैसे डायग्नोस कर सकते हैं। इंप्लीकेशंस ऑफ द डायग्नोसिस पूरे क्लियर थे। जितने भी चीताज हैं कूनो में, they are risk of suffering same fate, कि इनके साथ भी वही होगा जो बाकी चीताज के साथ हो रहा है। इसका मतलब क्लियरली कहीं ना कहीं तो ट्रीटमेंट सही सही पे नहीं मिलना है ना, थोड़ी नेग्लिजेंस और मैनेजमेंट की नेग्लिजेंस, ये यहां पे इस लेटर में ये बता रहे हैं, ये चीज है। ये इंसिडेंट अनफोर्सीन है, देखिए कोई भी नहीं चाहता चीता मरे, मैनेजमेंट भी नहीं चाहता, नोबडी नो, नोबडी वांट्स, लेकिन ये जो हो रहा है ये सही बात है कि नहीं आप पता लगा सकते कि ऐसा कुछ होगा, लेकिन हमको वही देखने को मिलता है कि इसको हम इस, इस चीज के हम डायग्नोसिस कर सकते थे। अगर आप चीतों को देखते, उनके रेडियो कॉलर्स को हटा के देखते या उनको लगातार डायग्नोसिस करते, क्योंकि यहां पे आपको हर वक्त देखना पड़ेगा, ठीक है, और आप स्टाफ को लेके आओ जितना हो सके, आप लगातार देखते रहो, तो ये देख के इसकी डायग्नोसिस हो सकती थी, इलाज हो सकता था। हमको इस प्रोसेस, प्रोसेस से पूरी तरीके से एक्सक्लूड किया गया। हमने यहां पे भीख मांगी कि हमको इंफॉर्मेशन थोड़ी सी तो दे दो, ठीक है, ताकि हम मिनिमाइज कर सकें, ये जो हो रहा है इसको कम से कम कर सके हम, ये चीज है। जब से प्रोफेसर झाला जो है वो रिटायर हुए इस project से, हमारा इन्वॉल्वमेंट पूरी तरीके से मिनिमाइज हो गया है, हमको इंफॉर्मेशन मिलती नहीं, ठीक है। हम बिल्कुल स्टीयरिंग कमेटी में हम हैं, ये हैं स्टीयरिंग कमेटी में, आपको बता दूं, ठीक है, इंटरनेशनल एक्सपर्ट, बट हमको कभी भी कंसल्ट किया ही नहीं जाता है। जुलाई 14 में प्रोफेसर टॉडलेफ ने रिप्लाई किया, जो ईमेल इनको मिला, कि क्या एक मीटिंग हो सकती है ऑनलाइन, रिजेक्ट कर दिया यहां पे। तो ये बता रहे हैं कि हम एक we have become the window, ठीक है, we are just becoming the window dressing from the project. तो हमको खाली साइडलाइन कर दिया गया, कुछ खास हमको देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। हम चाहते हैं कि ये project सक्सेस हो, हमको पता है चीतों को कैसे हैंडल किया जाए, हमने चीतों की देखभाल अफ्रीका में भी की है और हम सिर्फ हेल्प करना चाहते हैं ताकि सब कुछ अच्छा रहे और चीतों की जान ना जाए। जो करंट मैनेजमेंट है कूनो नेशनल पार्क में, अब देखिए कितनी बड़ी बात, लिटिल और नो साइंटिफिक ट्रेनिंग यहां, ट्रेनिंग यहां पे देखने को मिली है। जो भी अभी मैनेजमेंट है, हमको, हम उनको ट्रेनिंग ही नहीं है कि चीतों को कैसे हैंडल किया जाए, ठीक है, ये यहां पे बात जो है वो बताई है। ज्यादातर जो स्टीयरिंग कमेटी के मेंबर्स हैं, they are unknown to us, हमको, हम उनको नहीं पहचानते और जो हम ओपिनियंस देते हैं उसमें ज्यादा वो इंटरेस्ट भी नहीं देते, ठीक है। तो project हमारे लिए बहुत ज्यादा क्रिटिकल है। अगर ये फेल होता है तो आप ये समझिए कि बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा आगे ऐसा project चलाना। हमारी रिक्वेस्ट क्या है, अब आप देखिए जितने भी चीता है कूनो में, सबसे पहले उनको असेसमेंट उनका होता रहे, लगातार उनको देखता रहे, कॉलर्स के जो कॉलर लगे हुए हैं उनको आप देखिए, ठीक है, और जो भी आपको फाइंडिंग मिले वो हमसे शेयर करिए ताकि हम इन चीजों को सुधार सके। साथ ही साथ जो कम्युनिकेशन चैनल इसको आप खोलिए, आप बताइए प्रॉब्लम क्या है, अपने तक रखना is not the, देखिए इससे भारत की भी बेइज्जती हो रही है। project cheetah बहुत ही ढोल बजा के सब लेके आए थे, नरेंद्र मोदी खुद आए थे, लेकिन चीतों का मरना ये भारत के लिए भी बहुत अच्छी बात नहीं है। होता है, मरते हैं चीते, नो डाउट नहीं है, लेकिन यहां पे जो लेटर्स में दिखाया जा रहा है कि नेग्लिजेंस कहीं ना कहीं हमको देखने को मिल रही है। अब हालांकि देखिए मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि यहां पे कमेटी ने बोला ऐसा कुछ भी नहीं है, है ना, कोई नेग्लिजेंस नहीं है, ये सब बकवास है, कोरी बातें हैं। तो ये बता रहे कि हमारा एक्टिव इंक्लूजन और पार्टिसिपेशन जो है वो हम सबसे ज्यादा इसमें बढ़ाना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद जो inclusion senior Indian carnivore scientist जैसे प्रोफेसर झाला, आप ऐसे लोगों को लेके आए जिसमें इनकी एक्सपर्टीज है। दूसरा लेटर यहां पे उसी दिन, दूसरा लेटर क्या कहता है, अब ये Supreme Court of India again इनको लिखा गया। अब ये क्या, चीता कंजर्वेशन फंड सीसीएफ इस project में इन्वॉल्व है जब से इस project को लाया गया है। project प्लान को डेवलप किया गया था भारत की रिसर्च टीम के साथ। 30 साल की एक्सटेंसिव नॉलेज चीता की biology, ecology, husbandry, reintroduction techniques जो हैं वो सब हमने शेयर की थी, है ना। सीसीएफ और साउथ अफ्रीकन कुलीग्स जो है वो ज्यादा तरीके से असिस्ट कर सकते हैं। अभी हम ये देखते हैं कि 8 में से 7 चीता जो है वो चले गए हैं और जो भी चीतों की डेथ्स हुई थी उनको हम अवॉइड कर सकते थे। सेकेंड पॉइंट ये लगाते हैं कि हम कुछ ऑब्जर्वेशन देना चाहते हैं project cheetah ताकि ये सक्सेस की तरफ जाए। सबसे पहले अगेन मैनेजमेंट जो है और वेट इश्यूज जो हैं उनको डील करना चाहिए। कहीं ना कहीं जो लोग इलाज कर रहे हैं और मैनेजमेंट, इन दोनों में कॉन्फ्लिक्ट हमको देखने को मिल रही है। मैनेजमेंट अलग है और जो डॉक्टर्स है वो अलग होंगे, तो सबसे पहले इनको रिजॉल्व करो। थर्ड पॉइंट यहां पे बोला है कि यहां पे डिस्टर्बिंग इश्यूज हमको देखने को मिले हैं कि जो एनिमल्स की पेयरिंग है, है ना, वो बहुत सही यहां पे नहीं हो रही है। फोर्थ पॉइंट यहां पे बोला है कि जो project cheetah है दे नीड्स एक्सपर्ट स्टाफ, समझ रहे हो कि स्टाफ एकदम एक्सपर्ट होना चाहिए, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग कराओ, उनको एक एक चीज बताओ। सीसीएफ जो है उनके पास स्टाफ अवेलेबल है, ठीक है, कूनो में वो है। CCF has not been adequately engaged with decisions nor with active daily management. तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है कि यहां पे जो डिसीजंस होते हैं उसमें तो सीसीएफ है ही नहीं, और जो मैनेजमेंट में भी रोल होता है उसमें भी सीसीएफ का नहीं होता है, ठीक है, ये चीज है।
अगली प्रॉब्लम इन्होंने क्या बताई है कि जो इंडियन साइंटिस्ट और मैनेजर्स जो भी project cheetah में इन्वॉल्व हैं वो बहुत एक्सपर्ट्स हैं। वही बताया कि they are very very expert, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो चीतों से अभी तक डील नहीं कर की है क्योंकि 70 साल से भारत में चीता नहीं है। तो ये हमको देखना पड़ेगा और इसीलिए हम यहाँ पे आते हैं ताकि हम अपनी जो एडवाइस है वहां पे दे सकें, ठीक है। उसके बाद कोई भी वेट इंटरवेंशन होता है तो उस, उस वेट को लेके आओ जो चीते को बढ़िया तरीके से ट्रीट कर सकते हैं, जो चीते का अच्छे से इलाज कर सकते हैं। एक सीनियर चीता एक्सपीरियंस्ड वेट जो है उसको तुरंत इस, इसमें लेके आओ, इस पूरे के project में लेके आओ जो कि बाकी डॉक्टर्स को लीड करे। और ये पोजीशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको तुरंत भरना चाहिए क्योंकि अभी ये वेकेंट है, ठीक है। अभी हमको ये पता चल रहा है, अगला पॉइंट में बताते हैं, अभी हमको ये पता चल रहा है कि करंट इश्यूज जो है वो कॉलर से रिलेटेड है, वही जो मैंने आपको बताया, ट्रैकिंग डिवाइस से रिलेटेड है। Habituation, lack of habituation of wild cheetah बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ यहां पे यही भी बोला है कि देखिए अभी, अ, आपको और भी स्टाफ लेके आना चाहिए, प्रे भी लेके आना चाहिए, ठीक है। आप एडिक्वेट खाना भी देते रहो चीतों को, ठीक है, ताकि वो शिकार कर सके। छोटे छोटे शिकार करते हैं, बहुत बड़े बड़े शिकार तो नहीं करते हैं, है ना। तो अभी तो जैसे भाई हमको, अब हम यहाँ पे सितंबर और फरवरी में ये जो चीता है वो लेके आए थे। अब यहाँ पे बोला कि इनको रीलोकेट किया जाएगा, लेकिन जब रीलोकेट किया जाएगा तब रीलोकेट किया जाएगा। अभी जो प्रॉब्लम है उसको तो हम सॉल्व करें ताकि सारी चीजें जो है वो सही हो पाए। अब ये जो अप्रूवल है बता रहे सेकंड रिलीज का, ये भी लॉन्ग टर्म सक्सेस के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो कंक्लूजन की अगर बात करें तो सीसीएफ जो है वो they are willing to help, हम बिल्कुल हेल्प करने को तैयार हैं और हम चाहते हैं कि ये project अगेन बहुत ज्यादा सक्सेसफुल हो, बट वही है कि इसको जितना ज्यादा हम कैजुअली लेंगे उतना ही ज्यादा ये हमारे लिए डेंजरस हो जाएगा, ठीक है। और स-, इंडियन सरकार ने बहुत ज्यादा सपोर्ट दिखाया, इसकी हम बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हैं, लेकिन अब यहाँ पे हम सबको बैठना पड़ेगा साथ में ताकि चीजें कैसे ठीक च-, ठीक। ये लो-, डॉक्टर लॉरी मार्कर जो फाउंडर और एग्जीक्यूटिव है चीता कंजर्वेशन फंड, उन्होंने लेटर लिखा है। तो कुल मिला के यही बात है जो लिखी गई है। कमेटी ने बोला कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, बिग कैट्स जो हैं वो नहीं है, वो Environment इतना हमारा एक्सपेक्टेड था कि इतनी मोर्टेलिटी होगी ही होगी, बट सुप्रीम कोर्ट अगेन बोला कि भाई जल्दी कुछ करो, ठीक है। तो देखेंगे जो होता है। फिलहाल मुझे लगा कि लेक्चर आपको बताना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और Personality Development का course आप ज़रूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। Thank you so much.